के देखे दोस्तों आज हैंबात करेंगे पाच नत्र के सेकंड पार्ट वारे में तो सेगए फर्ष्ट औरiquement नहीं तो मुक के बारें पढ़ चुके हैं मजल के बारें पढ़ चुके और सबने में इस जीप के दान्तों वारए तो द weld को सब्सक्राइब होता क्यों यह योता है क्यों के दांतों के ऊपर कुछery मजबूत करते पैजाती यह जैसे आपने nadal को वाज़ें तहीं वह सबकते में इस्तित होते हैं साइभियोल करणा करें बता है कि दाथ और ऐल्व पष्चुके चोनटन को क्या बोलते हैं को उसको को एक वोलते हैं पॉलते है त्रींट के प्रकार नहीं तो नमें प्रकार स्क्राइब किस निए बहुते हैं। भाग मोता है। होता है। परत पाई जाती है थिक है उसके बार में देखिए नेखवला पार्ट जो कि क्राउण और रूट के बीच गब कह भाव होता है ठीक है उसके बाद के रूट रूट होता Kitchen ग्फ हैं लग सोट मलस्मेंज्ट में इस्तित होता है ठीक है ये सीमेंट इने माल यह क्या है दांत के उता के हैं या उनकी परात है ठीक है अब देखिए यानिकी जिन में ऐसे दांत जिन में क्राउन होता है ना क्राउन छोटा होता है क्राउन का मतलब यह स्था छोटा होता है ऐसे दांतों को क्या बोलते हैं ब्रेक्यू डॉंट क्या बोलते हैं ब्रेक्यू डॉंट बोलते हैं जिन दांतों में क्राउन छोटा होता है उसको क्या बोलते हैं ब्रेक्यू डॉंट बोलते हैं और जिनमें क्राउन बड़ा होता है समझ भाए लॉता है जोड होता हैं टीक तत में बड़ा भॉलते हैं अब बात करेंगे के फिल तो पलखोटाइस मिले सभसे अंदर उतक होता हैं थीकिये उसके देंडम्टाइन के बाक हो जो परत होती हैं रहुति की परत होती है। कि उसके बाद देंट्ट की आ ke पर पार mm आधार दांतों के तरकार कम सुरूद के बारें पड़ेंगे ठीक है तो देखेंगे बिजाओ कि परेड़ेंगे अपनी मुह में इस्तिती है भूं मुह में कि इस्तिती है वह कारें के आधार पर कारें के आधार पर दांतों के परकार तो कितने परकार बुद्धे देगे सबसे पहले हम बात करेंगे इंजाइज़ टीथ अब इंज़ टीथ चांटेज़ टीथ क्या बोलते हैं कटेंड टीथ चांटेंड का टीथ टीथ और का बोलते हैं करदन बरदन बोलते हैं अधिक तुम तो यह द्धान रपना है और क्या हो गया बोलते हैं को श्माइलिंग टीद तु क्या भी लिए लिए लिएगं का टीध कर चाहित को जब बैस हस्ती है तो यह इंड ने इस तकाइद मतार जब जब मोस्कराती है यह और तो कौन से दान्त देखाई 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 ना उन्हें इस नहीं होते हैं उनकी जगाए खाली पाई जाता है जिसको क्या बोलते हैं टेंटल पैड बोलते हैं तो जब नहीं होते हैं तो देखिए जो होते हैं यह कर सामने की तरह पेस्थित होते हैं सामने की तरफ इस्तित होते हैं अब देखिए इनको कटेंग टीट क्यों बोलते हैं क्योंकि बोजन को काटने का काम करते हैं ठीक है बोजन को भी और किसी को भी क्यों की कि अप्रिक है क्यों को काटने का का थे उड़ी आप हिस्माइमें के क्यों की बूलते हैं क्यों बूंकि जब इस्माइल करते हैं सामने वाले Aquí मैeredcm ने क्योंक्ल पॉलते हैं इस समयले ठीक है तो दो गए इन्साइज ответ कि धिए दूसरा केनायन को क्या बोलता है स्वान्त बोलते क्या बोलते हैं स्वान्त खुट्छ होता है थीक है केनान होते हैSi वो चीड ने चीडने भाडने का काम करते हैं चीडने भाडने का काम करते हैं एक कहने अंता होते हैं तो देख लिए एक खालत पतार्तों को कीडने भाडने का काम करते हैं आपको एक रगना है कि यह रूमन्ती जानवरों में नहीं होते हैं रूमन्ती जानवरों में यह एकसेंट होते हैं का यूमिनेंट्स में अनूपस्थत होते हैं, 만들 आप देखे जब केना धारा अनूपस्थ rant होते हैं में कि उनमकी जर्काइर अनूपस्थत होते हैं आप दिखें जब क्याना यंदाद अनूपस्थ्तत होते हैं, उनकी आस्तों पस? उनके बीच जो खाली जगे होती है खाली जगे होती है जाने वाला जो खाली इस्तान होता है उसको क्या बोलते हैं तो यह किस किस के बीच होता है तो यह वस्ट प्रीमोडर और कैनायन दातों के मत्ते देखने को मिलता है तो समझ माया कुछ कैनायन दात होते हैं वो चीड में भाड़ने का थाम पढ़ते हैं और इतना ध्यान रगना है कि रूमनती जानवर होते हैं उनकी जगे पर खाली जगे होती है जिसको क्या बोलते है क्या बोलते हैं डाय एस्टेमा बोलते के लिए ठीक है अब देखिए अब हम बात करेंगे चीप टीट के बारे में चीप टीट ठीक है अब देखिए अब प्रॉब्लम देते हैं है कि अब है कि चीप टीट है कि मैं ध्यक्सेथ नथे कि वह संत्य चीह थीज़्ज में यह दो प्रखार को ते कि ने प्रव होते हैं ऊपनेखिए तो देक वह लोटे जाब भूजन पर चबाने का काम करते हैं तो दो प्रकार्व होते एक तो इसे कि अ चील्म और दूत्रे होते हैं अग्र कर दोगते हैं भी तो समझ आत एक बार दोबारा से समझा रहा हूं आतर हो श्रवत हो चार सामने की तरफ इस्तित होते हैं और यह बाद ध्यान लगना है क्या बोलते हैं जो की काटने का काम पड़ते हैं को काम करते हैं को इसमाइलिक टीथ भी हम बोलते हैं ठीक है अब देखिए रूमनती जानवार होते हैं उनके उपड़ी जब दानत नहीं पाई जाते रिविट पाए जाता है ठीक है डेन अपड़ पाए जाता उसके बाद है के 90 यह क्याकूं करते हैं छीरोण की बात करेंगे अरे बैया कुटा होता है को पसु दंकी स्रेडी में नहीं आता ध्यान लगना है कुटा होता है को पसु दंकी स्रेडी में नहीं आता क्योंकि उससे कोई आय पराप्ती नहीं होती है उसके बाद में हम बात करें किसकी तो देखिए यह तो बात होगे किसकी इस्तिती एवम कारे के आधार पर अब हम बात करेंगे आकार एवम आकृती के आधार पर दांतों के परकार आकार एवम आकृती के आधार पर दांतों के परकार आकार एवम आकृती के आधार पर तो देखिए पहला है घुमो डॉंट समान क्या होता है समान दांत तो जब दांत आकारेवं आकरति समान हो तो क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे क्या दूसरी दूसरा है हैं हेटेरो डूंट शेना हैं हेटेरो डूंट का मतलब क्या हो जाएब समान हो ठीक है जो एसा मान्यों क्या आकारेवं मार करती में एसा मान आतोट जो झालतों की आकार एवन आकरती कि आप पुंक। उनके कार्य के साब से उनके कार्य के छाब से अलग हो। तब अलग अलग हो क्या बोलेंग उनको हैटे लो डॉंट ठीक है अब देखिए अब बात करेंगे यह किसके आदार पर आकर एभं आक रती का अधार अब पढ़ेंगे दांतों के गिरने यह पर्मानेंट यह ना और यह ना पूद एस ताइब इस ताइब और एस ताइब लि कि पहला है कि तेले इसको लिख लिया हो तो इसको इसको उपर लिखने लिए कि दांट के गिरने कि एवं कि प्रतिस थाफन के आदार पर प्रतिस थाफन के आदार पर दांटों के प्रकार तो देखें पहला भी या डाई फायोडोंट ठीक है तो डाई फायोडोंट का मतलब क्या होता है यानि कि जीवन काल में तांटों के दो सेट आते हैं इसमें कि जीवन काल में तो दांटों के दो सेट आते हैं तो दूद के दांट आते हैं उसके पर्मानेट दांट आते ठीक है तो उनको क्या बोलते हैं डाई फायोडोंट बोलते हैं तो देखें पहला सेट कसा बोलते हैं पर्मानेट टीट बोलते हैं इसथाय बोलते हैं इस और बताव को बोलते हैं या दूद के दान खनांट भी ठीक है तो उनको बोलते हैं डेसीडियास टीथ या मिलक टीथ या टेम्प्रेरी टीथ बोलते हैं याने कि एस ताई टेम्प्रेरी टीथ बोलते हैं ठीक है दूसरा सेट दूसरा सेट इनको बोलते हैं पर्मानेंट टीथ क्या बोलते हैं पर्मानेंट टीथ पर्मनेंट टीट अब सुमझें उसके बाद दूसरा है पॉली भाव डॉंट पॉली अधायो डॉंट इसका मतलब होता है जीवन काल में दातों के कई सेट आते हैं ठीक है हुआ है है कि अब यह समझें प्रिष्व को समझें हो भी दो मिन्स किरियर लेखी वह पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहे हैं पहुंड़ है तो देखें दो प्रकार होते हैं यह को बतार बैक होता है हुआ जीवन्तार होता है उसमें दो बार ना अंत इतने बार आते हैं दो ऑर आते यह के गलते हैं जिनको का और तो इस क्तुधी तीथ यानि कि स्ताइब रहते हैं इस्ताईं दात की यह हमने पढ़ाता आकारे मार्व मारुती में समान होना तब उनको क्या बोलते हैं? सब्सक्राइब तो यह तो यह तो यह तो आप देखिए अब पास्तों कौन से परकार पाई जाते हैं तो देखो एक तो है तो एक है थीकों टॉंट और डाई यह तो यह तीन परकार के समस्ता पाई जाते हैं पॉसुद्धन क्या होता है इसे जानवार जिन से हमें किसी ना किसी प्रकार से आई की प्राप्त होती है जैसे गाय भेश बेड़ बकरी और उंट गोड़ा गदा खचर सुवर ठीक है और कुटा बिल्ली खरगोस या पसुद्धन की स्रेड़ी में नहीं आते हैं तो पसुद्धन में कौन कौन से दातों के प्रकार पाए जात है अब यह तो दांतों के प्रकार हुए अब हम दांतों के दंते विखनी दिश्चार लेते ठीक है तो देखिए इयए और ज़्यान रगगी ए कि पॉल्ट्री में थानत अनुपस्तित होते हैं निकलिजिए नोल्ट डाल गएं कि इंचार चार के नाएं दो परी मोलर चार ठीक है तो ध्यान रखना है अब देखे हम पढ़ेंगे दन्द गन्यास आप कि रूमन थी ठीक है गोड़ा गोड़ी सुवर कुत्ता ठीक है इनके बारे में इनके दन्द गन्यास के बारे में पढ़ेंगे हो तो देखे पर्मूरा याद रखने के लिए ठीक है परमेंट नहीं देखो और इस्ता यह द्यान लगना दबल जीरो त्यरतीस ठीक है च्यार परहां देखे और गोड़ा गोड़ा आके यह अक्तिती कर्थी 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 ठीक है गोड़ी में 30 33 33 33 सुवर में 31, 33 31 31, 33 31, 32 31, 32 31, 32 31, 32 कि यह तालीश ठीक है और उन्ट में होते हैं ग्यारे टेटीस एकपतीस तेटीस ग्यारे टेटीस एकपतीस तेटीस अब देखो मैं थोड़ा से रूमन्ती जानवरों की बात कर रहा हूं ठीक है गायगी तो देखो तुम समारों कि और तीन ऊर्थीट खैंग को की तो समारों रहा है शुकम अद्धी एक भाली च उपनद्र साह नगिस्ति सानव collection कि टीक है कि माराव के है जाएंगे तीस दूनी चालीस है जोड़ां कितने जाएंगे चालीस गोड़ी में देखो आप शे तीन और तीन चे उजाएंगे शे उचे चेटिंबारे चेती अठारे तो उपनी और नीची जब्रे में कितने ऊठारे तो ना 37 एदर आजाओ सूबर में कितने उड़े देखो चै आठ चेटे चौदे 15 सूबर से कितने होते बाइस और दुनी चंबालीस ठीक है तो सुबर में कितने हो गए चम्बालीस हो गए ऐसे कुट्ता कुट्तिय में देखो छे साथ आठ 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 शोले सत्रे आठारे आठार आठार तीन एक्कीस और एक्की दूनी ग्यालीस हो गए दाठ ब्यारीस ठीक है फूर्ट में आजाओ तीन अन्टी तीन दून शे नाटी नौ दस ग्यारे बारे तेरे चोदे पंदर सोरे सत्रे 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 गड़ा दो बराबर चोंटीस ठीक है तो देखें रूमनती चारपर होते ना जैसे गाये बेश बेड वगडी तो रम लगव कितने कांत होते हैं 30 कैसे कैसे को ऊहिसे कैसे और कि लोडा देखें जो केलाय। तो हम बात करें इंसाइजर कितने होते हैं जीरो बटे चार हम गाय की बात करें और केनाएं जीरो बटे जीरो और प्री मोलर कितने होते हैं तीन बटे तीन बटे तीन गुणा कर देओ दो से ठीक है तो टोटल कितने हो जाएंगे तो यह जाएंगे तीन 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 तुन चैना तीन जीरो भार रहें बारो चार सोले और सोले दुना बात तीस में दो दिया जाएं तो इंसाइजर कितने होते हैं तीन बटे तीन कि यह एक बटे एक प्री मोलर को तीन थीन थीक एक गोड़ा करते हो दो थे कितने हो जाएंगे चालीस इस घोड़ी कि इस तीन इस घ्ते में जीरो क्योंकि खोड़ी में केमा दान उपास दोते जिरो प्री मोलर को तीन वटे तीन और मोलर के जोड़ा दो बराबर अठारत उना त्यस आसे शुल में देऊ इंसवेड़ा कि इन वटे तीन केनायन एक बटे एक और प्री मोलर चार बटे चार और मोलर तीन बटे तीन गड़ा दो बराबर चमबारीस ठीक है को किमिंग को जयी होते है कि दूदे तीन कंध चार बटे चार चार और दो बड़ा थीन मोटे तीन गड़ा दो बराबर चारी कितने होते हैं तो मुट में इंसाइजर होते हैं कि एक बटे एक कैनान होते हैं वह एक बटे शोली तो बाइस लगें है कि रिर्मोडर धोरते हैं दो इस वह दो तीन सूख ther3 छाना दोर्य होगया भिद्च हमिआ प्रट लेना जियाद कर लेना तेसे भी जैसे आपको अच्छा लगे आप एक चीज़ समझो देखो एक चीज़ धान लगना आपको आप इसको लिए लिख लेना अब एक चीज़ देखो एक तो खास बात यह है इसमें कि जो रूम अंती जानवर होते ना उनमें इंसाइजर जानवर होते हैं उनमें के इन दाथ पया जते है घ्यान लगना और द्यान क्या लगना है में गोडा चाहिए कि तने उपस्तित होते हैं यह भी ध्यान रगना है लिख ली जिए हैं कि जो असुक क्या दधन में पासु धन में सबसे ज्यादा नहीं हो वो कि सिवर में फार जाते कितने सबसे कम कितने 32 समझ यह पूंट है जो आपको ध्यान में रखने ही रखने हैं एक बार दुबारा से में रिपीट कर रहा हुए ठीक है तो तुम जितनों समझना आगा इसा पढ़ ली जो घरम आप पढ़ेंगे क्योंकि व्यूडियो जारा लंगी है जागी और तुम रितनों होते हैं उब सी नफरी में इस जालत नहीं पाई जाता है और रिम इंदान होते अंउपस्तित होते हैं उनकी जगए खाली इस पादयाधा के ते outfits डाइस्टेमा के चबभी गोड़ी में केनाईंड अनुपस्तित होते हैं ठीक है उसके बाद आपको ध्यान लग रहा है कि पसू धन में सबसे जाज़ा दान्त पाये जाते हैं पाये जाते हैं सुवर में पाये जाते हैं & संप कम दान्त किसमें पाये जाते हैं और पल्टी में को अनुपवस्तित होते हैं और अगली दौदी में फैरें से बारे में तो दीले दीले हट परते रहे यह ब्यूलिया पूरा देखा है उसके लिया आपके बहुत बहुत दंदवाद